अयोध्या में भगवान श्री राम का मंदिर बनकर लगबक तैयार हो गया है, मंदिर का काम करीब करीब पूरा हो गया है 2024 में 22 जन्वरी को राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्टा होगी पतादे प्राण प्रतिष्टा से पहले भगवान राम की नगरी अयोध्या में एक महायग शुरू किया गया है जो प्राण प्रतिष्टा तक जारी रहेगा महायग को करवाने के पीछे का कारण ही बताया जा रहा है कि प्राण प्रतिष्टा में किसी भी तरकी कोई भी बादा ना है पतादे अयोध्या में 25 दिसंबर से लेकर 15 मार्च तक 36 स्तान पर भंडारे चलाए जाएंगे जिसके लिए देश भर से भगवान श्री राम की रामभक्त अनाज और मसाले लेकर अयोध्या पहुँच रहे हैं तो वही दूसरी और असम से चाय पत्ती, तेजपत्ता, दालचीनी, काले मिर्च और अद्रत की पहली कैप और साथी हर्याना से 400 कुइंटल चावल भी अयोध्या पहुँच चुके हैं इस वरान अयोध्या में इस्तित राम सेवक पूरम में रामभक्तों के लिए केंद्रिय भंडार ग्रे बनाया गया है पतादे 30 दिसंबर को प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी मर्यादा पुर्ष्यतम श्रीराम इंटरनेशनल एरपोर्ट का उध्धाटन करने के लिए अयोध्या आ सकते हैं ये जानकारी अयोध्या के विधायक वेद प्रकाश गुपता की उच से सामने आई है साथी वेद प्रकाश गुपता ने ये भी बताया कि संभावना है 30 दिसंबर को पहले फ्लाइट दिल्ली से अयोध्या आएगी और उस दिन हमारे देश के यशस्विये प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी अयोध्या रेलवे स्टेशन का लोकार पन करेंगे राममंदिर के गर्ब ग्रह का संगासन भी भनकर लगबक तयार हो गया है बस यहां सोने का काम होना बाती रहा है आपको बता दे भव्या राममंदिर में कुल 46 दर्वाजे होंगे जिसमें से ग्राउन फ्लोर पर 18 दर्वाजे होंगे सूत्रों के मताबिक उन 18 दर्वाजों में से 4 दर्वाजों पर सोने की परत चड़ाई जाएगी सबी कारिगरों की कोशिश रहेगी कि दर्वाजों पर सोने की परत लगाने का काम जनवरी के पहले सब्ता तक पूरा कर दिया जाए आपके जानकारी के लिए बता दे फिछले शुक्रवार को अयोध्या से श्री राम जन्म भूमे तेर्थ शेत्र ट्रस्ट के और से कुछ खास तस्वीरे जारी की गई तस्वीरों में राम मंदिर की छत, मंदिर के अंदर मंडब, मंदिर के बहार और अंदर की तस्वीरों में कारिगर शांदार नकाशी करते हुए नजर आ रहे हैं हैद्रवाद की कुछ खास कारिगरों ने अयोध्या में महाराश्ट्र के चंदपुर के सोगान की खास लकडिक अस्तमाल करते हुए दरवाजों पर नक्ताशी की है बाकी देश और दनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें दीन अगरी न्यूस नमस्कार